पीम नरेंदर मोदी आज दिली के तालकटोरा स्टेडियम में एक राष्ट्रे व्यपारी समिलन को संबोधित करेंगे। इस समिलन में देश भर के हजारों व्यपारी शामिल होंगे और इस कारिकम को राष्ट्रे व्यपारी धन्यवाद महा समिलन का नाम दिया गया। वेपारियों से किये गए वादो को चनाव घोशना पत्र में शामिल करने पर PM मोदी का अभार वेक्ट करने के लिए वेपारियों ने इस समेलन का योजन किया पार्टी के ओर से किये गए वादो में 10 लाक रुपे का दुर्गटना वीमा स्टाट लाग के बाद पेंशन, माफ की जगा साट साल के बाद पेंशन योजना और सयाफ थी, किसान क्रेडिट कार्ड की तरह ही व्यापारियों के क्रेडिट कार्ड योजना, जीस्टी का सरली करण और पांच लाग तकी आयकर से चूट भी इस गोशना पतर में शामिल है, पीम नरेंदर मोदी देश के अर्थवयवस्ता और विकास में व्यापारियों के सयोग पर इस कारेकरम में बादचीत भी करेंगे, और दिली भाजपा के प्रमुक मनोस्तिवारी के अनुसार सिर्फ भ भाजपा ही व्यापारियों के समस्याओं का स्थाई समधान कर सकती है, और साथ ही Confederation of All India Traders के राष्ट्री महमंतरी प्रवीन खंडेलवाल ने कहा कि समेलन में व्यापारी पीम का धन्यवाद करेंगे, खंडेलवाल के अनुसार भाजपा ने अपने चुनाव घोशना पतर में व्यापारियों के लिए प्रमुख और बुनियादी मुद्दों को शामिल किया, जिसे दिल्ली सहीत देश भर के व्यापारियों में काफी जादा उत्साह का माहौल है